हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम करेंगे chapter 10 biotechnology and its application chapter की क्वेश्चन सॉल्व। ठीक है, तो आइए हम पहला टॉपिक जो है हमारा उससे स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है हमारा बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हमें दिया है identify the critical research area of biotechnology from the following. हमें क्रिटिकल एरिया बताना है। पहला ऑप्शन है हमारा to provide best catalyst such as pure enzyme और इंप्रूव्ड ऑर्गेनिज्म। हम दोनों फॉर्म में ये मेन रिसर्च एरिया है कि हम जो क्या प्रोवाइड कर सके बेस्ट कैटलिस्ट। ठीक है, तो ये तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, to create optimal condition. Optimal condition हम बना पाए ताकि via engineering for catalyst to act, वो कैटलिस्ट को एक्ट करने के लिए हम ऑप्टिमम कंडीशन बना पाए, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग को जो प्योरीफाई करने में हेल्प करेगा, जो हमारा प्रोडक्ट है, डिजायर्ड प्रोटीन है, उसे बनाने में एंड प्योरीफाई करने में, तो वहाँ पर उसको भी इम्प्रूव करना है। तो यहाँ पर ये जो तीनों रीजन है that is the more critical region for area for biotechnological research. ठीक है, तो आंसर आ जाएगा हमारा D. Next question, second question, which of the following ways are suitable for increasing food production? हमें यहाँ पर क्या करना है, इंक्रीज करना है क्या, फूड प्रोडक्शन। अब फूड प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए तीन पॉइंट्स दिए हुए थे एनसीईआरटी में। पहला पॉइंट था हमारा agrochemical based agriculture. Agrochemical based agriculture मतलब केमिकल कौन से हो गए हमारे यहाँ पे, यहाँ बात हो रही है पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर की, क्योंकि फूड की डिमांड बढ़ रही है तो मीट that food की इंक्रीज डिमांड हमें यहाँ प्रोड्यूस भी उतना करना पड़ेगा। तो इसलिए उसको इम्प्रूव करने के लिए तीन चीज़ें हम यूज़ करें। एग्रोकेमिकल बेस्ड फार्मिंग करेंगे हम, ठीक है, ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे और उसके बाद में जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप देंगे जो बहुत इंप्रूव्ड होगी from the native native variety of the crop. ठीक है, तो वो एग्रीकल्चर का जो बेस रहेगा वो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप यूज़ करने का रहेगा। तो ये तीनों ही बिल्कुल सही हैं, ये तीनों मेथड हम यूज़ करेंगे for increasing the increasing the food production. तो आंसर आ जाएगा हमारा D. Next question, third question, green revolution कब आया था? Green revolution created and increase in, green revolution में क्या हुआ था, to to meet the increased food की डिमांड हमने क्या करा था, वह हमने यूज करा था बेटर कल्ट, हमने ग्रीन रेवोल्यूशन में इंक्रीज करा था एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट को जो बन रहे थे उन्हें इंक्रीज करा था। वो कैसे करा था, यहाँ पे हमने बेटर इरिगेशन दी, फर्टिलाइजेशन फर्टिलाइजर्स डाले, पेस्टिसाइड, एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर किया यहाँ पर, ठीक है, एक्सप्लॉइट करा हाई यील्डिंग वैरायटीज़ को और इंटेंसिव कल्टीवेशन करा, तब जाके ग्रीन रेवोल्यूशन आया और क्या कर पाए वो वहाँ पर इम्प्रूव कर पाए, इंक्रीज कर पाए एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा डी।
Next question, fourth question है, which of the following statements is और स्लैश आर करेक्ट। ठीक है, तो पहला दिया the current interest in manipulation of microbe plant and animal has raised serious ethical issues. ठीक है, नेक्स्ट है one possible risk of genetic engineering is the increase in accidental population of dangerously resistant micro organism. ये तो हमेशा ही रिस्क रहता है। नेक्स्ट क्या है, although risk are possible genetic engineering appears to offer more of contribution to human welfare than threat. तो ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, there is a chance but उसका बेटर यूज है ह्यूमन वेलफेयर में instead of that of its risk, की जो रिस्क है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग का। ठीक है, फर्स्ट है current manipulation of microbe has raised serious ethical question. तो ये सारे ही स्टेटमेंट क्या है, ये सारे ही स्टेटमेंट सही हैं, तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, D. Next question, fifth question, important objective of biotechnology in agriculture sector section includes. ठीक है, तो यहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव की बात है। पहला ऑब्जेक्टिव दिया हुआ है to produce pest resistant variety of plant. ये तो हम यूज करते हैं ताकि हम क्या कर सके, जो क्रॉप डैमेज हो रहा है पेस्ट की वजह से और ना हमें पेस्टिसाइड यूज करना पड़े, तो हम यहाँ पे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म यूज करें Biotechnology को यूज करके, तो ये तो सही है। नेक्स्ट क्या दिया है, टू इंक्रीज नाइट्रोजन कंटेंट। यहाँ पर हमसे पूछा है कि एग्रीकल्चर सेक्शन में हम यहाँ पे नाइट्रोजन कंटेंट इंक्रीज करने पे नहीं काम कर रहे हैं, मेजरली जो काम हो रहा है, हाँ हम वहाँ इंप्रूव कर सकते हैं, बायोफोर्टिफिकेशन कर सकते हैं जहाँ पर हम इंप्रूव कर रहे हैं कुछ certain beneficial components in plant, but यहाँ पर बात हो रही है कि Biotechnology का जो मेन ऑब्जेक्टिव, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ये है कि हमें पेस्ट से जो डैमेज हो रहा है उसे बचाना है। ठीक है, तो हम पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट बना दें, ठीक है, और अलग अलग और इम्प्रूवमेंट होता है, बट यहाँ के ऑप्शन के हिसाब से न्यू नाइट्रोजन कंटेंट तो नहीं होगा। हम डिक्रीज अगर सीड का नंबर कर देंगे तो हमारी, हम कैसे एग्रीकल्चर को और आगे बढ़ा पाएंगे, और जो चीज़ें जो प्लांट ग्रो हो रहे हैं उसे हम आगे नहीं बढ़ा पाएंगे, तो ये तो गलत है। नेक्स्ट है to increase plant weight. Plant weight बढ़ाने पर बायोटेक का कोई मेन ऑब्जेक्टिव नहीं है। ठीक है, बायोमास इंप्रूव करने पे नहीं है, तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर बोलते हैं तो वो आएगा हमारा ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्स्थ क्वेश्चन है, ट्रांसजेनिक बीटी कॉट बीटी कॉर्न। यहाँ पर बीटी कॉटन के बारे में नहीं पूछा है, बीटी कॉर्न के बारे में पूछा है। ठीक है, has been resistance from corn borer disease. ठीक है, कॉर्न बोरर डिसीज से उसको रेजिस्टेंट बना दिया by introduction of the gene. कौन सा इंट्रोडक्शन करेंगे, किस जीन का इंट्रोड्यूस करेंगे हम, ये जो बीटी टॉक्सिन जो हमें किससे मिला है, बैसिलस थ्योरेंजेनेसिस, ठीक है, इस बैक्टीरियल स्पीशीज से हमको मिला है। ठीक है, और ये जो टॉक्सिन है इसको अगर हम यूज़ कर कर इनको, इसको क्लोन करें और हमारे प्लांट में ट्रांसजेनिक प्लांट बना दें, तो ये क्या होता है, ये प्लांट जो होता है ये स्पेसिफिक इंसेक्ट स्पेसिफिक किलिंग करेगा।
अब जो जीन है जो ये बीटी टॉक्सिन बना रहा है, जो इनकॉर्पोरेट हो रहा है, तो कॉर्न बॉरर के लिए कौन सा है gene, that is cry one A B. अगर हमसे यही पूछा जाता कि अगर कॉटन बोलवर्म के लिए कौन से यूज हो रहा है, तो वो हो जाएगा हमारा cry one A C and cry two A B. ठीक है, कौन सा हो जाएगा, cry one A C and cry two A B. तो आंसर क्या आएगा, आंसर यहाँ आएगा हमारा ए, क्योंकि यहाँ पर हमसे किसके बारे में पूछा हुआ है, कॉटन बॉरर के बारे में पूछा गया। Next question, seventh question, the organism which is used for gene transfer in higher plant. Plant के बारे में हमें जीन जो है वो ट्रांसफर करना है किधर, प्लांट में करना है। प्लांट में ट्रांसफर करने का जैसे ही आपको सबसे पहला आंसर क्या क्लिक करना चाहिए, एग्रोबैक्टीरियम। जो हमारा एग्रोबैक्टीरियम है वो नेचुरल जेनेटिक इंजीनियर है, उसको हम जीन ट्रांसफर के लिए यूज कर सकते हैं, टीआई प्लाज्मिड यूज कर सकते हैं। तो आंसर आ जाएगा क्या हमारा, आंसर आ जाएगा हमारा A. Next question, eighth question देखेंगे, insect resistance transgenic cotton has been produced by inserting a piece of DNA from. हम इंसेक्ट रेजिस्टेंट जो है ट्रांसजेनिक प्लांट बना पाए, कॉटन बना पाए हैं, और वो कहाँ से हमने पीस ऑफ डीएनए निकाला है इंसर्ट करने के लिए, हमने बैक्टीरिया से निकाला है। कौन से बैक्टीरिया से, बैसिलस थ्योरेंजेनेसिस। ठीक है, थ्योरेंजन से बन निकाला है हमने ये बैक्टीरियल जो ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के लिए जीन निकाला है बीटी टॉक्सिन का। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा B. Next question, the tumour inducing capacity of Agrobacterium tumefaciens is located in large extra chromosomal plasmid called. Agrobacterium में कौन सा प्लाज्मिड होता है, वो होता है टीआई प्लाज्मिड, जिसको हम यूज करते हैं किसके लिए, इसको हम यूज करते हैं हमारा जो जीन को ट्रांसफर करने के लिए हायर प्लांट में। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा क्या हमारा, आंसर आ जाएगा टीआई प्लाज्मिड। छोटा नहीं होता है ये, टीआई प्लाज्मिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन देखेंगे, Bacillus thuringiensis is a bacteria found in, कहाँ मिलता है ये बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया हमें सॉइल में मिलता है। कहाँ मिलता है, सॉइल में मिलता है। आंसर आ जाएगा हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, eleventh question, microbe found to be very useful in genetic engineering are. Microbe जो जेनेटिक इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पूछा है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो बताना है हमको। ठीक है, तो पहला दिया हुआ है हमें E coli and Agrobacterium tumefaciens, ठीक है। तो ई कोलाई तो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ई कोलाई तो बेसिक, मॉडल ऑर्गेनिज्म की तरह हम उसको यूज़ करते हैं लैब्स में, ठीक है, जेनेटिक इंजीनियरिंग के लिए। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन ये भी प्लांट के लिए हम यूज़ करते हैं। Vibrio cholerae and tailed path, tailed bacteriophage, Vibrio cholerae जो है वो तो डिसीज कॉज करता है, है ना, तो ये तो हम यूज़ नहीं करते बैक्टीरिया। हाँ, हम बैक्टीरियोफेजेस को यूज़ करते हैं, बैक्टीरियोफेजेस को एज जेनेटिक व्हीकल यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन सही है, तो ये गलत होगा। नेक्स्ट है डिप्लोकोकस स्पीशीज एंड स्यूडोमोनास, इनको भी नहीं, इनको नहीं यूज़ करते हैं बेटा, इन्हें नहीं यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है crown gall bacterium and Caenorhabditis elegans, ठीक है, सी एलिगन यूज कर रहे हैं, सी एलिगन यूज कर रहे हैं, और यहाँ क्राउन गॉल बैक्टीरियम यूज कर रहे हैं। क्राउन गॉल डिसीज जो होता है वो एग्रोबैक्टीरियम करता है, है ना, ट्यूमर कॉजिंग डिसीज होती है। पर यहाँ पर सी एलिगन है, यहाँ पर हमसे क्या पूछा गया है, यहाँ पर हमें माइक्रोब्स के बारे में पूछा गया है, तो ये याद रखना है हमको। इसीलिए हम ये भी एक मॉडल ऑर्गेनिज्म की तरह यूज करते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग में, बट यहाँ पर हमसे क्या पूछा गया है, माइक्रोब। आंसर हम मार्क करेंगे क्या, आंसर मार्क करेंगे हम ए, ठीक है, क्योंकि माइक्रोब पूछा गया है। Next question, plant are more rapidly manipulated by genetic engineering than animal due to. क्यों हम प्लांट को अच्छे से मॉडिफाई कर पा रहे हैं और फास्टर वे में कर पा रहे हैं पर एनिमल में नहीं कर पा रहे हैं? Single somatic cell can regenerate a whole body plant, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि हम कोई भी टिश्यू लेकर, जिसे हम कह देते हैं एक्स प्लांट, से हम पूरा होल प्लांट को रीजनरेट कर पा रहे हैं। तो इसके पास में क्या है, एक्स प्लांट के पास में क्या है, टोटीपोटेंसी है, जिसी की वजह से तो हम हमारा सोमा क्लोन्स बना पा रहे हैं। एक जैसे जेनेटिकली एक जैसे प्लांट हम बहुत सारे एक्स प्लांट के थ्रू ग्रो कर पा रहे हैं न्यूट्रिटिव मीडिया में, ठीक है। नेक्स्ट है plant gene do not contain intron, ये तो गलत है, ठीक है। ये भी ना ना मे बी मे बी ए और बी, ये तो आएगा नहीं आंसर, तो आंसर क्या आएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा करेक्ट ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है first genetically modified plant commercially released in India. Commercially जिसको रिलीज करा था वो था हमारा बीटी कॉटन, ठीक है, बीटी कॉटन। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा डी, ठीक है। बीटी कॉटन जो था, जो first genetically modified plant commercially release किया गया था। Next fourteenth question, BT toxin is not, BT cotton is not, ठीक है, बीटी कॉटन क्या नहीं है, GM plant genetically modified plant है, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है वो, है ना, ये तो है। नेक्स्ट है इंसेक्ट रेजिस्टेंट, बिल्कुल है, क्योंकि उसको हमने जेनेटिक, अ, इंजीनियरिंग कर कर यही तो बनाया है, इंसेक्ट रेजिस्टेंट बनाया है। नेक्स्ट है a bacteria gene expressing system, ठीक है। और दूसरा फोर्थ है रेजिस्टेंट टू ऑल पेस्टिसाइड्स, ठीक है। बीटी कॉटन जो है वो रेजिस्टेंट नहीं है ऑल पेस्टिसाइड के, ठीक है। पहली चीज़ ये तो गलत है, पेस्टिसाइड के ही रेजिस्टेंट बता रहा है वो उसको कि अगर हमने पेस्टिसाइड यूज़ करा तो वो सारे पेस्टिसाइड से रेजिस्टेंट है, ऐसा तो नहीं है, ठीक है। अब बैक्टीरियल जीन एक्सप्रेसिंग सिस्टम हमें क्यों बोला है इसको, क्योंकि हमने क्या करा है, बैक्टीरिया से जीन निकाला, उसे क्लोन करा और फिर उस क्लोन को ट्रांसफर कर दिया कॉटन प्लांट में। तो यहाँ पर ये जो बैक्टीरियल जीन है वो कहाँ एक्सप्रेस हो रहे हैं, वो कॉटन प्लांट के अंदर एक्सप्रेस हो रहे हैं, ठीक है। तो बैक्टीरियल जीन एक्सप्रेसिंग सिस्टम हमने यहाँ एक टर्म यूज़ करा है, ठीक है। एग्जैक्टली करेक्ट हम नहीं बोलेंगे, बट हाँ यहाँ बैक्टीरियल जीन का एक्सप्रेशन हो रहा होता है, तो हम इसको कह सकते हैं कि वो बैक्टीरियल जीन एक्सप्रेशन सिस्टम है। बाकी ये रेजिस्टेंट टू ऑल पेस्टिसाइड्स तो नहीं होगा ऑप्शन, तो आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन है हमारा, BT toxin are initially inactive protoxins but after ingestion by the insect their inactive toxin becomes active. ये प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में होते हैं, क्रिस्टल के फॉर्म में होते हैं। यहाँ पर ये एक्टिव कब होते हैं, जब वो जो होता है इंसेक्ट की एल्कलाइन गट के पीएच में, एल्कलाइन गट पीएच पर सॉल्युबलाइज होते हैं और ये एक्टिव हो जाते हैं। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा हमारा ए, आंसर आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, sixteenth question, tobacco plant resistant to a nematode has been developed by introduction of DNA that produces क्या? यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पर ये जो नीमाटोड है जो इन्फेक्ट करता है, तो हम यहाँ पर टेक्निक जो यूज करते हैं दैट इज आरएनए इंटरफेरेंस, ठीक है। और यहाँ पर क्या बोला गया है कि अगर वो हम कोई पीस ऑफ डीएनए इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो क्या बनाएगा, वो बनाएगा सेंस एंड एंटी सेंस आरएनए दोनों बनाएगा, और वो क्या करेगा फिर उससे हमारा डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन जाएगा, ठीक है। जो आगे क्या करेगा, जो हमारा स्पेसिफिक कॉम्प्लीमेंट्री एमआरएनए है उसको डिस्टर्ब कर देगा ताकि वो एक्सप्रेस नहीं हो पाएगा। आंसर आ जाएगा हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, sixteenth question, cry two A B and cry one A B produces toxin that controls respectively. यहाँ क्या कंट्रोल होने की बात हो रही है, ठीक है। तो ये जो हमारा कॉर्न बोरर होता है उसको कौन सा जीन इंसर्ट करते हैं हम, क्राई वन ए बी, ठीक है। उसके बाद में दूसरा है हमारा क्या, कॉटन बॉल वर्म।
ये जो कॉटन बॉल वर्म होता है इसमें हम क्या इंसर्ट करते हैं, इसमें इंसर्ट करते हैं cry one A C and cry two A B. तो यहाँ पर हमसे क्या पूछा गया है, यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि कौन सा, अ, क्राई वन ए बी, और ये बताना है हमको। तो क्राई टू ए बी में तो कौन, अ, ये हमारा कॉटन बॉलवर्म होता है, तो फर्स्ट आना चाहिए कॉटन बुलवर्म, ठीक है। नेक्स्ट आना चाहिए कॉर्न बोरर, हमें आंसर मिल गया है, आंसर हो गया हमारा क्या, वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, eighteenth question, the crop having cry gene, cry gene क्या होता है, क्राई जीन मतलब कहाँ से आया है, क्राई जीन किसका काम है, बीटी टॉक्सिन बनाता है ये क्राई जीन, ठीक है। अगर बीटी टॉक्सिन वाला जो क्राई जीन है वो क्रॉप में है तो वहां पर हमें पेस्टिसाइड कम चाहिए होंगे क्योंकि वो इंसेक्ट से रेजिस्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या चाहिए होगा, यहाँ पर हमें क्या बिल्कुल इंसेक्टिसाइड की ज़रूरत नहीं होगी, बिल्कुल ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि उसको हमने रेजिस्टेंट बना दिया है। स्मॉल अमाउंट की भी ज़रूरत नहीं होगी ना लार्ज अमाउंट की ज़रूरत होगी, यहाँ हमें ज़रूरत ही नहीं होगी क्योंकि हमने उसे रेजिस्टेंट ही बना दिया, तो हमें इंसेक्टिसाइड डालने की कोई नीड ही नहीं है। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, all the given options are biotechnological application in order to increase food production except, ठीक है, सारे बायो, अ, मेथड जो दिए हुए हैं फूड प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए एक्सेप्ट बताना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पर जो एनसीईआरटी के तीन पॉइंट है वो हमारे यहाँ साफ साफ दिख रहे हैं, agro, agrochemical based agriculture, organic agriculture, genetically engineered crop based agriculture, ये तीनों पॉइंट है। पीसी कल्चर जो होता है उसको नहीं इंक्रीज फूड प्रोडक्शन एप्लीकेशन हमने नहीं बोला है कि वो बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन है in order to improve the food production, तो वो कौन सा है, वो है पीसी कल्चर जो यूज़ नहीं हो रहा है। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, फिशेस का जो कल्चर होता है वहाँ हम बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन नहीं यूज़ कर रहे हैं to increase the food production, answer आ जाएगा हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, twentieth question, cultivation of BT toxin has much been in news, ठीक है, and its prefix BT means, BT का मतलब क्या है वहां पे हमें वो बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या ऑप्शन दिया हुआ है, बेरियम ट्रीटेड कॉटन सीड होता है, नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, bigger threat variety of cotton with better tensile strength, ये ऐसा कुछ नहीं है, वो सिर्फ क्या है, पेस्ट रेजिस्टेंट है, इंसेक्ट रेजिस्टेंट है। नेक्स्ट है produced by biotechnology using the restriction enzyme and ligase, तो यहाँ पर ये तो किया गया है, ठीक है, यहाँ पर हमने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम भी यूज करा है, लाइगेज भी यूज करा है क्योंकि हमें जीन क्लोन करके इंसर्ट करना है। बट यहाँ पर हमसे क्या पूछा गया कि बीटी जो है वो किसके लिए स्टैंड करता है, बीटी यहाँ स्टैंड करता है carrying an endotoxin gene from Bacillus thuringiensis जो है, इसी की वजह से इसका नाम पड़ा है बीटी कॉटन। तो आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है BT toxin protein crystal present in bacterium Bacillus thuringiensis do not kill the bacteria themselves because, क्यों नहीं करता है, क्योंकि वो प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में प्रेजेंट रहता है।
और वो कब, एक स्पेसिफिक ग्रोथ फेज पर ही ये बीटी टॉक्सिन बनता है बैसिलस में। और दूसरी चीज़ ये है कि ये प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में बना रहता है। जैसे ही इसको इंजेस्ट किया जाता है बाय इंसेक्ट, तो उसकी एल्कलाइन पीएच जो होती है गट की, तो वो उसे सॉल्युबलाइज करके उसका जो होता है एक्टिव फॉर्म में आ जाता है, और वो क्या करता है, बाइंड करता है उसके एंडोथीलियम से, और फिर उसके बाद में वहाँ परफोरेशन कर देता है। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा, यहाँ आंसर आएगा हमारा toxin occur in inactive protoxin form, answer आ जाएगा C. Next question 22, TI plasmid used in genetic engineering is obtained from. TI plasmid कहाँ से आ रहा होता है? TI plasmid आ रहा होता है एग्रोबैक्टीरियम से, एग्रोबैक्टीरियम से। अब यहाँ पे भी देखो दो ऑप्शन दिए हुए, एग्रोबैक्टीरियम राइजोजीन और एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन। ठीक है, तो हमने कौन सा पढ़ा है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन, तो आंसर आ जाएगा हमारा C. Next question, the RNA interference technique has been devised to protect the plant from nematode is silenced by, कौन साइलेंस कर देता है वहां पर? वहां पर इसको हमने क्या टेक्निक बोलते हैं, आरएनए इंटरफेरेंस। मतलब क्या है, आरएनए इंटरफेयर हो रहा है, और ये कौन कर रहा है, जो हमारा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है वो जाके डिसरप्ट कर रहा है हमारा कॉम्प्लीमेंट्री एमआरएनए को। ठीक है, तो यहाँ पर साइलेंस हो रहा है, तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, आंसर आ जाएगा हमारा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा twenty fourth question, transgenic crops are modified through genetic engineering. हम जेनेटिक इंजीनियरिंग यूज करके प्लांट में हमारा स्पेसिफिक कोई जीन जो होता है वो ट्रांसफर कर देते हैं, और उसको क्या बोला गया है यहाँ पे, to develop natural resistance to insect pest. Insect pest के खिलाफ उसके पास रेजिस्टेंस आ जाती है। ठीक है, तो अब इसमें से कौन से हैं, which one are the transgenic plant, हमें बताना है इनमें से कौन से ट्रांसजेनिक प्लांट हैं। ठीक है, तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन है हमारा टबैको और कॉटन। ठीक है, टबैको का आपने पढ़ा है कि किसके नीमो नीमाटोड स्पेसिफिक जीन होता है जिसको हम एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर के थ्रू ट्रांसफर कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम ट्रांस ट्रांसजेनिक प्लांट बनाते हैं जो किसके खिलाफ रेजिस्टेंट है, नीमाटोड के। बीटी टॉक्सिन जो है, बीटी टॉक्सिन, बीटी कॉटन जो बनाई है हमने, वो क्या है, वो भी एक ट्रांसजेनिक प्लांट है जो किसके लिए रेजिस्टेंस है, जो बटरफ्लाई कैटरपिलर है उनके लिए रेजिस्टेंस रेजिस्टेंट है, और भी ऑर्गेनिज्म है जिनके लिए रेजिस्टेंट है, जैसे हो गया कौन सा हमारा लेपिडोप्टेरन्स एक्सेट्रा। ठीक है, ऐसे ही सारे ऑर्गेनिज्म के लिए रेजिस्टेंस है, तो ये तो बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है टोमेटो एंड राइस। ठीक है, तो हमने जब पढ़ा था ट्रांसजेनिक प्लांट बीटी टॉक्सिन के बारे में, तो यहाँ पर एग्जाम्पल जो थे, वहाँ पर एग्जाम्पल क्या क्या थे हमारे पास में, वहाँ था cotton, corn, rice, soybean और क्या था, soybean, cotton, rice, tomato, potato, tomato, potato, ठीक है। तो ये सारे थे। तो यहाँ पर बेटा दोनों ही ऑप्शन सही हैं, तो दोनों ही आंसर जो होंगे इसके सही आएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन में दोनों ही ऑप्शन जो है वो सही है, तो हम मार्क कर देंगे ए और बी दोनों, ठीक है। यहाँ पर ये क्वेश्चन में दोनों ही ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे, how many recombinant therapeutics are been marketed in India. यहाँ पर कितना बारह जो होते हैं therapeutics are marketed in India, answer आ जाएगा हमारा B. Next question twenty six question है, Basmati is a unique rice variety होती है जिसके पास एक अपना स्पेसिफिक अरोमा एंड फ्लेवर है, ठीक है। तो ये जो वैरायटी है इसके कितने ट्वेंटी सेवन वेराइटीज हैं जो कहाँ ग्रो हो रही हैं, इंडिया में ग्रो हो रही हैं। तो आंसर आ जाएगा हमारा C. Next question, next question है genetically modified plant has been useful in increasing. Genetically modified जो प्लांट है वो यूजफुल है किसको इंक्रीज करने के लिए, क्रॉप यील्ड को, बिल्कुल क्रॉप यील्ड बढ़ा सकते हैं वो। Toll nutritional value of food, बिल्कुल, जिसका एग्जाम्पल क्या है, विटामिन ए को बायोफोर्टिफाइड करके गोल्डन राइस बनाया गया है। नेक्स्ट है टॉलरेंस अगेंस्ट एबायोटिक स्ट्रेसेस, बिल्कुल दे सकते हैं। आंसर आ जाएगा क्या हमारा, आंसर आ जाएगा हमारा D. Next question, twenty eighth question, which one of the following is commonly used in transfer of, commonly किसको हम यूज कर रहे हैं transfer of foreign DNA into crop plant, ठीक है। फॉरेन डीएनए को हम ट्रांसफर कर रहे हैं क्रॉप प्लांट में। तो यहाँ पर कॉमनली हम क्या यूज करते हैं, यहाँ पर हम यूज करते हैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन, इसी को हम यूज करते हैं एज जीन कैरियर की तरह, जीन ट्रांसफर के लिए प्लांट में हम यूज करते हैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन टीआई प्लाज्मिड को यूज करते हैं। आंसर आ जाएगा हमारा C. Next question, twenty ninth question, a novel strategy was adopted to prevent Meloidogyne incognita infection, जो कि एक नीमोटेड है, नीमाटोड है वो, ठीक है। अब इसके इन्फेक्शन को हम रोकने के लिए क्या यूज करते हैं, हम यूज करते हैं R N A I, R N A interference, R N A I, ठीक है। ये जो नीमेटोड होता है वो इन्फेक्ट करता है रूट इकोसिस्टम को, ठीक है, रूट इकोसिस्टम को इन्फेक्ट करता है। आंसर आ जाएगा हमारा B. Next thirtieth question, identify the correct statement, correct statement बताना है। Silencing of a gene could be activated only through antisense RNA. D double stranded RNA prevents and uh, binds and prevents the translation of mRNA. Both A and B. D है नन ऑफ द अबव। हमें आइडेंटिफाई करना है करेक्ट स्टेटमेंट को, ठीक है। यहाँ दिया silencing of a gene could be achieved only through antisense RNA. यहाँ पर क्या होता है, हम जो डीएनए डालते हैं उससे दोनों बनते हैं, एंटीसेंस एंड Anti sense RNA mRNA भी बनता है और सेंस आरएनए, सेंस आरएनए भी बनता है। इससे हमारा बन जाता है क्या, डबल स्टैंडर्ड आरएनए। और ये जो डबल स्टैंडर्ड आरएनए होता है फिर हमारे डिजायर्ड एमआरएनए के ट्रांसलेशन को इंस्ट्रप्ट, डिस्टर्ब करता है, क्योंकि वो एमआरएनए को काट देता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, double standard RNA binds and prevents the translation of mRNA, ये तो सही है, फर्स्ट ऑप्शन जो है वो गलत है। आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा B. Next question, RNAi method involve silencing of a specific mRNA due to a, ठीक है, ड्यू टू किसकी वजह से, कॉम्प्लीमेंट्री की वजह से। तो ये तो सारे में दिया हुआ है, complementary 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 molecule that binds to and prevents the translation of mRNA, ठीक है। यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री हमारा क्या बनता है, कॉम्प्लीमेंट्री हमारा डबल स्टैंडर्ड आरएनए बनता है, जो कि कॉम्प्लीमेंट्री होता है हमारे स्पेसिफिक एमआरएनए से, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा क्या, आंसर आ जाएगा डबल स्टैंडर्ड आरएनए, आंसर आ जाएगा हमारा B. Next question, next question है the source of complementary RNA in RNAi would be, क्या होता है कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए का सोर्स, वो बताना है हमको, ठीक है। या तो हम वहां का जो आरएनए जीनोम का वायरस है उसमें से ले लें, या उसके मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट या ट्रांसपोजोन से लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया है, from an infection by virus having DNA, नहीं डीएनए वाला नहीं यूज करेंगे, from infection of virus having RNA genome, ठीक है, या फिर हम ट्रांसपोजोन्स यूज करेंगे that replicates via RNA intermediate. तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, 33 क्वेश्चन डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का डायग्राम है, ठीक है। यहाँ पर हमें कॉटन प्लांट दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर दिया दिखाया हुआ है ये। तो हमसे पूछा गया कि ये जो कंडीशन हो रही है ए में, क्योंकि बी तो हेल्दी प्लांट है, फुल जो ग्रोन कॉटन का बॉल है वो है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन काम कर रहा है, कॉटन बॉल वॉर्म जो होता है वो क्या कर दे रहा है, वो यहाँ पर इन्फेस्ट कर दे रहा है। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा हमारा सी, ठीक है, आंसर आ जाएगा हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty fourth question, consider the following statement with respect to golden rice. Golden rice के बारे में पूछा है, it is a transgenic variety of rice, बिल्कुल ट्रांसजेनिक वेराइटी, हमने इसको बायोफोर्टिफाई करा है, हमें इसने इंक्रीज करा है विटामिन ए का, हमने प्रिकर्सर जो है विटामिन ए का उसे इंक्रीज करा है, जो कि क्या है हमारा बीटा कैरोटीन। बीटा कैरोटीन जो प्रिकर्सर है विटामिन ए का उसको इंक्रीज कर दिया है, ठीक है। It contains good quantity of beta carotene, जिसको हम प्रोविटामिन ए भी कह रहे हैं, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या है, BT, beta carotene in golden rice is the principal source of vitamin A, बिल्कुल।
नेक्स्ट है <clears throat> द ग्रेन जो है वो येलो कलर का इसीलिए होता है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, बीटा कैरोटीन प्रेजेंट होता है। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा हमारा सारे ही ऑप्शन जो हैं वो करेक्ट हैं। Next question thirty fifth question है, which of the following genes were introduced in cotton to protect it from cotton bollworm. ठीक है, तो हमने कौन से कौन से जीन डाले थे कॉटन बुलवर्म में? हमने डाला था क्राई जीन डाले थे जो कि बीटी टॉक्सिन बनाते हैं। अब कौन से वाले डाले थे? एक था क्राई वन ए सी एंड दूसरा है क्राई टू ए बी। ठीक है, आंसर क्या आएगा? आंसर आ जाएगा हमारा C. Next question thirty six question, why BT toxin not toxic to human being? क्यों ये बीटी टॉक्सिन जो प्लांट जो डाला है वो ह्यूमंस के लिए टॉक्सिन नहीं है? ठीक है, the toxin recognise only plant specific target, ऐसा तो नहीं है। नेक्स्ट है बीटी टॉक्सिन, ठीक है, BT toxin activation requires temperature above the human body temperature, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। नेक्स्ट है BT toxin formation forms pro BT state which requires lower pH than one present in human stomach. Human stomach में पीएच कैसा होता है? एसिडिक होता है, ठीक है, एसिडिक होता है, ठीक है, तो वहां पर तो ये कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक है। तो BT toxin formed forms pro BT state which requires lower pH तो नहीं होगा क्योंकि एनीवेज एसिडिक है, लोअर ही है पीएच। नेक्स्ट है conversion of pro BT to BT state takes place only in highly alkaline situation या कंडीशन, ये बिल्कुल सही होगा। ये इस ये जो इंसेक्ट का गट होता है वहाँ पे भी अल्कलाइन पीएच होता है तभी जाके वहाँ परफोरेशन करता है। तो आंसर जो आएगा, ठीक है, आंसर जो आएगा वो क्या आएगा? आंसर आएगा हमारा डी, जो यहाँ पे मोस्ट अप्रोप्रिएट है जो गिवन ऑप्शन है उनमें से, ठीक है। यहाँ पर जो जो बीटी टॉक्सिन होता है वो इंसेक्ट स्पेसिफिक होता है ना, तो आंसर जो आएगा हमारा वो आएगा D. Next question, genetic modification has, genetic modification जो होता है वो क्या करता है? क्या वो रिड्यूस करता है रिलायंस ऑन केमिकल पेस्टिसाइड? बिल्कुल, क्योंकि वो क्या कर रहा है, वो हम ऐसी जेनेटिकली मॉडिफाइड स्पीशीज बना रहे हैं जो पेस्टिसाइड रेजिस्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है रिड्यूस पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस, बिल्कुल बिल्कुल सही है। Increase the efficiency of mineral used by the plant, ये भी हम इंप्रूव कर सकते हैं जेनेटिकली मॉडिफाई करके। अब हम उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंक्रीज कर सकते हैं, जो हार्वेस्ट करके उसकी शेल्फ लाइफ इंक्रीज करते हैं, फेवर्स फेवर सेवर टमेटोज हमने उसका नाम एग्जाम्पल पढ़ा है, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये सारी ही कर पाते हैं हम जेनेटिकल मॉडिफिकेशन से। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा क्या? आंसर आ जाएगा हमारा all of the above, A हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, main objective of production slash use of herbicide resistant genetically modified crop is to. Main objective क्या है प्रोडक्शन का, हर्बिसाइड का, रेजिस्टेंस प्लांट का क्या है? To eliminate weed from the field without the use of manual labour, बिल्कुल ठीक है, मेन ऑब्जेक्टिव।
ठीक है, हर्बिसाइड रेजिस्टेंट प्लांट हमें बनाना है। ठीक है, तो यहाँ पर eliminate weed from the field without the use of herbicide. तो मेन ऑब्जेक्टिव हमसे पूछा है, मैनुअल लेबर तो हम जब बिना जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है तब भी हम लेबर में करेंगे, तभी जाके हम उसमें से रिमूव कर पाएंगे। पर अगर हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड हर्बिसाइडल प्लांट बनाया है तो वो क्या होगा, वो वहाँ पर हमको हर्बिसाइड यूज़ नहीं करना पड़ेगा टू किल दी वीड जो ग्रो हो रही है वहाँ पे। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा ये भी, ये सही है ऑप्शन। देखिए without the use of herbicide, ये तो करना ही है हमें वीड में। और क्या है, एनकरेज इको फ्रेंडली हर्बिसाइड, ठीक है, तो इको फ्रेंडली हर्बिसाइड तो नहीं होगा। नेक्स्ट है reduce herbicide accumulation in food articles for health safety. तो ये जो है मोस्ट अप्रोप्रिएट मेन ऑब्जेक्टिव हम यही कह सकते हैं, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन होगा ये क्या कर रहा है, ये अक्यूमुलेट हो रहा है फूड में और वो हमें इन टर्न क्या करेगा, हमारी हेल्थ एंड सेफ्टी के लिए जो डेंजरस होगा। तो आंसर क्या आना चाहिए, मोस्ट अप्रोप्रिएट, जितने ऑप्शन दिखे हैं उनमें हम सबसे बेस्ट ऑप्शन चुनते हैं हर क्वेश्चन में। ठीक है, तो अगर टेक्निकली देखा जाए तो ये ऑप्शन भी सही है और ये ऑप्शन भी सही है, बट यहाँ मेन ऑब्जेक्टिव की बात हो रही है। मेन ऑब्जेक्टिव क्या होगा कि हमें हमारी हेल्थ सेफ्टी की देखनी है ना, कि वहाँ से हम मैन्युअली भी रिमूव कर सकते हैं हर्बिसाइड, बट क्या हो रहा है, हर्बिसाइड के यूज से वो अक्यूमुलेट हो रहा है, जैसे वीड जो पेस्टिसाइड यूज हो रहे हैं, इसीलिए तो हम रिड्यूस कर रहे हैं इन सब के यूज़ को, ताकि क्या हो कि हमें इंटीग्रेटेड ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ जा रहे हैं, ताकि इनका जो अक्यूमुलेशन होता है ना, तो वो जो इसके अक्यूमुलेशन से हमारी हेल्थ पर कोई हार्म ना हो। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आना चाहिए हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हमारा थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, the best solution to increase crop production without causing environmental hazard is क्या है। ठीक है, पहला यूज ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। ठीक है, तो हम ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस अगर यूज़ करेंगे तो हम जो हमारा फूड का डिमांड है उसे मीट नहीं कर पाएंगे, तो ये तो हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। बट हाँ, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट इसका कुछ कुछ चीज़ों का कम है, ठीक है, जो ट्रेडिशनली पहले यूज़ होती थी उससे। ठीक है, increase use of agrochemical and improved crop variety. ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्रॉप प्रोडक्शन इंक्रीज करना है बिना एनवायरमेंटल हजार्ड के। हम यहाँ पे क्या करेंगे, एग्रोकेमिकल यूज़ करेंगे and improved crop variety use करेंगे। इंप्रूव्ड क्रॉप वैरायटी तो जेनेटिकली बन रही है, जेनेटिकली मॉडिफाइड वैरायटीज है, उन्हें यूज़ करेंगे। बट यहाँ एग्रोकेमिकल्स की बात हो रही है, यहाँ एग्रोकेमिकल्स हो गए हमारे पेस्टिसाइड, ठीक है, फर्टिलाइजर्स, ये तो इन टर्न हमारे जो एनवायरनमेंट है उनको हार्म कर रहे होते हैं ना, क्योंकि अक्यूमुलेट होने लगते हैं हमारे फूड में, जो हमें इन टर्न क्या कर रहे हैं, हेल्थ हेल्थ सेफ्टी पे इम्पैक्ट करेंगे। ठीक है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। Use of modern agriculture tools, tool से क्या फ़र्क पड़ेगा, नहीं पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, हम जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स जो हैं, जो कि इन्हांस्ड वैरायटी हैं।
हम उनको यूज़ करेंगे और उससे हमारा एनवायरमेंटल इम्पैक्ट जो होगा बेटा वो क्या होगा, कम होगा। तो आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा biotechnological application in medicine, medicine के बारे में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी में हमसे क्या बोला गया है, consider the following statement about therapeutic drug, ठीक है, थेराप्यूटिक ड्रग के बारे में बोला है। पहला है recombinant DNA technology is used for production of therapeutic drug which are safe and effective, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या है, it avoid unwanted immunological responses commonly observe with similar product isolated from non human source, ठीक है। यहाँ बात कर रहा है, एक हमने एक एग्जांपल है एनसीईआरटी में जो है इंसुलिन का, जो पहले कैटल से हम आइसोलेट कर रहे थे और उसका क्या हाई चांसेस था एलर्जिक रिस्पॉन्स देने का बॉडी के अंदर, क्योंकि वो नॉन ह्यूमन सोर्स से आ रहा है, तो ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है about thirty recombinant therapeutics have been approved for human use in the world including India, और इंडिया में मार्केटेड है बारह, ठीक है, तीस अप्रूव्ड है और बारह जो है वो इंडिया में मार्केटेड है, ठीक है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, ऑप्शन आ जाएगा हमारा डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन, फोर्टी वन है maximum utilization of biotechnological technique has been made in the field of, ठीक है। तो यहाँ एग्रीकल्चर में तो हमने कुछ ट्रांसजेनिक प्लांट बना दिया, हाई हाई यील्डिंग क्रॉप बना दी, ठीक है। बायोगैस प्रोडक्शन में तो हमने यूज़ नहीं करा है। इंडस्ट्री में भी हम क्या कर रहे हैं, ठीक है, इंडस्ट्रीज में भी हम यूज़ करते हैं एक्सटेंसिवली, है ना, एक्सटेंसिवली यूज़ कर रहे हैं, और मेडिसिन की फील्ड में भी यूज़ कर रहे हैं। मैक्सिमम यूज़ जो है वो कहाँ है, हमारे मेडिसिन की फील्ड में, जहाँ पर अभी तक थर्टी थेराप्यूटिक्स जो हैं मार्केटेड हो रहे हैं वर्ल्ड वाइड, और बारह जो हैं वो मार्केटेड हो रहे हैं कहाँ पे, इंडिया में, ठीक है। तो जो मैक्सिमम यूज़ हो रहा है बायोटेक्नोलॉजिकल टेक्निक का वो कहाँ हो रहा है, किस फील्ड में हो रहा है, वो हो रहा है मेडिसिन में। तो आंसर आ जाएगा हमारा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्टी टू क्वेश्चन। फोर्टी टू क्वेश्चन में है maximum application of animal cell culture technology today in production of, ठीक है। तो यहाँ एनिमल सेल कल्चर की बात हो रही है टेक्नोलॉजी का, जहाँ हम यूज़ कर रहे हैं किसके लिए, ठीक है। एडिबल प्रोटीन बनाने के लिए तो एनिमल सेल कल्चर हम यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। इंटरफेरॉन्स के लिए नहीं, इंसुलिन तो है जो हम इकोलाई से भी बनवा पा रहे हैं, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि एनिमल सेल कल्चर नहीं यूज़ कर रहे हम। एनिमल सेल कल्चर किसके लिए यूज़ कर रहे हैं, मैक्सिमम एप्लीकेशन हो रहा है उसका वैक्सीन में, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा हमारा one. Next question forty two, forty three question, how many therapeutic world wide have been approved for human use, that is thirty, ठीक है।
Next question 44 question, 44 question में था which of the following company started selling Humulin, मतलब इंसुलिन का रिकॉम्बिनेंट फॉर्म किसने पहले बना के बेचना स्टार्ट करा था, वो था एली लिली कंपनी ने 1983 में, ठीक है। फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, फटाफट मार्क करेंगे और आगे बढ़ेंगे। 45 क्वेश्चन है, which step was proved to be the main challenge in the production of human insulin by recombinant DNA technology। तो जो हमारा इंसुलिन होता है, ठीक है, वो अगर प्रो हार्मोन फॉर्म अगर उसकी बोलें तो वो किसके पास में क्या होता है, प्रो हार्मोन हार्मोन इसके पास में होता है A B and C chain, ठीक है, तीन इसके पास पेप्टाइड चेन होती है। पर जब इसे एक्टिव फॉर्म ऑफ हार्मोन होना है तो इसके पास में क्या होता है, ए और बी तो रह जाता है, पर जो ये सी होता है ये इसको हटा देता है, क्लीव कर देता है फॉर द मैच्योरेशन, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या, मच्योर इंसुलिन, ठीक है। अब उसके बाद में, और ये जो ए और बी है वो किसके थ्रू जुड़े हुए हैं, डाइसल्फाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़े हुए जुड़े हुए हैं, ये जुड़े हुए हैं किसके थ्रू, डाइसल्फाइड बॉन्ड की तरह, बॉन्ड के थ्रू जुड़े हुए, ठीक है, ये बात हमें पता है। तो अब इसका जो मच्योर फॉर्म है ना वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स है बनाना, कि हम चाहे तो एक ही वेक्टर में दोनों जीन डाल दें कि हमने ए पेप्टाइड का भी डाल दिया, बी का भी डाल दिया, पर उन्हें जोड़ना और मच्योर फॉर्म में लाना वो मच्योर, वो बहुत चैलेंजिंग टास्क था। तो आंसर क्या आएगा, स्प्लिटिंग ए एंड बी, वो तो होती भी नहीं। Addition of C peptide to pro insulin, ये भी नहीं टफ था। टफ क्या था, getting insulin assembled into the mature form, वो प्रोटीन का जो मच्योर फॉर्म है उसको बनाना was the most difficult part, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty six question. In 1983 Eli Lilly, an American company, first prepare two DNA sequence corresponding A and B chain, ठीक है, of human insulin. Introduced plasmid में इकोलाई में डाला, प्रोड्यूस करा insulin chain, chain A and B were prepared separately, अलग अलग बनाया, एक्सट्रैक्ट करा और फिर उसके बाद में बाद में क्या करा, उसे कंबाइन किसके थ्रू करा, ये दोनों जुड़े ही किसकी वजह से होते हैं, डाइसल्फाइड बॉन्ड के थ्रू जुड़े हुए होते हैं। तो आंसर क्या आएगा यहाँ पे, आंसर आ जाएगा हमारा B. Next question forty seventh question, ठीक है, which of the following peptide chain is removed during the maturation of pro insulin से इंसुलिन बनने में। प्रो इंसुलिन के पास में क्या होता है, प्रो इंसुलिन के पास में होता है, प्रो इंसुलिन जो होती है उसके पास में तीनों कंपोनेंट होते हैं, A B and C peptide होती है। और जो इंसुलिन होता है हमारा, जो उसका मैच्योर फॉर्म है बेटा, जो इंसुलिन होता है वहाँ क्या होता है, सिर्फ ए और बी होता है और सी जो होता है वो क्लीव हो जाता है, ठीक है, क्ली सी चेंज होती है वो क्लीव हो जाती है। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे forty eighth question. Forty eighth question में हमसे क्या बोला गया है, which of the following is the correct set of label A B and C D, ठीक है, और हमें बताना है कि ए बी और सी डी क्या है, ठीक है। देखो <clears throat> पहला ए ये दे रखा है, बी ये दे रखा है, सी ये दे रखा है और डी ये दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ए क्या है, ए तो प्रो इंसुलिन फॉर्म है। क्यों प्रो इंसुलिन फॉर्म बोल रहे हैं हम, कि इसके पास में जो तीनों पेप्टाइड चेन है, ये देखो, ये एक देखो यहाँ, रुको बताते हैं, यहाँ पर ये जो है देखो ये एक है चेन, ठीक है। नेक्स्ट दूसरी चेन दिख रही है यहाँ से, ये दूसरी चेन हो गई, फिर तीसरी चेन दिख रही है आपको, तो ये क्या है, ये तीन चेन जुड़कर बन रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये किससे फॉर्म है, प्रो इंसुलिन फॉर्म में, तो ए तो प्रो इंसुलिन है, प्रो इंसुलिन, ठीक है। नेक्स्ट है क्या, नेक्स्ट है बी। बी में क्या हो रहा है, बी में क्या हो रहा है, ये जो सी चेन है हमारी, जो ये सी चेन है ये क्लीव हो रही है, और जो ए और बी है हमारा, ये रहा ए और ये रहा हमारा बी, ये जुड़ रहे हैं डाइसल्फाइड लिंकेज से, ये तो हमें दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो हो गया हमारा इंसुलिन, सी हो गया हमारा इंसुलिन, ठीक है, प्रो इंसुलिन, और सी हो गया हमारा इंसुलिन। बी क्या हो रहा है, बी में ब्रेक डाउन हो रहा है, तो वहां पे पेप्टिडेज होगा जो ब्रेक करेगा सी पेप्टाइड चेन को ए बी से, ठीक है। और नेक्स्ट डी क्या है, ये फ्री सी पेप्टाइड चेन है, ये तो क्लियर है, हमें समझ आ गया ये ए और बी है, और मच्योर वाली जो है वो जो मच्योर वाले हैं उनके पास A and B peptide chain होगी, और जो सी वाला है उसके पास में क्या होगा बेटा, उसके पास में होगी हमारी फ्री सी पेप्टाइड चेन होगी जो क्लीव हो गई है। तो आंसर आ जाएगा हमारा A. Next question, forty ninth question, यहाँ हमसे पूछा गया which of the following demerit of using bovine insulin. Bovine insulin को जो है, बोविन मतलब कैटल्स के थ्रू या काउस के थ्रू जो हमने आइसोलेट करा है इंसुलिन, उसको यूज करने का और पोर्सिलिन इंसुलिन जो पिग से आ रहा है डायबिटिक पेशेंट में क्या डीमेरिट है। वहाँ पे सबसे बड़ा जो डीमेरिट होगा बेटा वहाँ होगा कि एलर्जिक रिएक्शन, इम्यून रिस्पॉन्स होने की चांसेस है, क्योंकि हम बहुत ही अलग अलग ऑर्गेनिज्म से हम उठाकर वो जीन को या उस प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं ह्यूमन सोर्स में, तो इम्यून रिस्पॉन्स होने के हाई चांसेस रहते हैं कि वहाँ पर पहली चीज़ तो वो एक्सपेंसिव भी होगा और बहुत लार्ज अमाउंट में कैटल के पेनक्रिया से थोड़ा अमाउंट ऑफ इंसुलिन ही मिल पाएगा हमको, पहली चीज़ तो ये भी, और वहाँ पे मेन रिस्क रहता है एलर्जिक रिएक्शन का। तो आंसर क्या आएगा, 49 का आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिफ्टियथ क्वेश्चन। फिफ्टियथ क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है बेटा क्या, हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट है human insulin is made up of 51 amino acid arranged in two peptide chain, बिल्कुल कौन सी, A and B peptide chain से बना होता है।
पहली चीज ये तो ठीक है। नेक्स्ट है two peptide polychain are interconnected by two disulphide bond, ठीक है, डाइसल्फाइड बॉन्ड से लिंकेज होता है, बट क्या सिर्फ दो ही होते हैं? दो तो नहीं होते हैं सिर्फ, तो ये तो गलत होगा। नेक्स्ट है in mammal including human insulin is synthesized as pro hormone which contains an extra stretch of called the peptide chain, बिल्कुल सही है कि ए बी और ये सी ऐसा होता है, ठीक है। फिर उसके बाद सी को काट देते हैं जब ये मच्योर फॉर्म बनता है। नेक्स्ट है C peptide is not present in mature insulin, ये भी बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। तो आंसर जो होगा हमारा आना चाहिए क्या करेक्ट, करेक्ट आना चाहिए टू, इसलिए गलत है, यहाँ लिखा है सिर्फ दो सल्फाइड बॉन्ड से लिंक होता है, पर ऐसा जरूरी नहीं दो सल्फाइड बॉन्ड से ही लिंक हो। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा बी, ठीक है, आंसर होगा हमारा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिफ्टियथ क्वेश्चन। फिफ्टियथ क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा, हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताने इंसुलिन के बारे में। पहला स्टेटमेंट है human insulin is made up of 51 amino acid arranged in two, two polypeptide chain, बिल्कुल सही है। A and B polypeptide chain जो होती है वो मच्योर इंसुलिन बनाती है, वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है 51 अमीनो एसिड का, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा, the two polypeptide chain are interconnected by two disulphide bond, disulphide bridge, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट, ठीक है। नेक्स्ट है in mammals including humans insulin is synthesized as pro hormone, ठीक है, और फिर उसके बाद में containing an extra stretch of C peptide, ये कैसी बनी होती है, ए, ठीक है, ये बीच में सी और यहाँ बी, ऐसे होती है ये चेन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, ये क्लीव करके हटा देते हैं और यहाँ पर बन जाता है हमारा डाइसल्फाइड लिंकेज, ठीक है, दो के बीच में, तो ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है C peptide is not present in mature insulin, C peptide जो है वो मच्योर इंसुलिन में प्रेजेंट नहीं है, तो ये बिल्कुल सही है। आंसर क्या आना चाहिए, सारे स्टेटमेंट सही है, आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन 51 क्वेश्चन है कि which of the following are statement are false, कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है, ठीक है। Insulin for curing diabetes use for extracted from the pancreas of slaughtered pig and cattle, हाँ एक टाइम पे यूज करते थे, अब हम किसे रिकॉम्बिनेंट यूज करते हैं, ठीक है। Next animal insulin is slightly different from human insulin. Next है human insulin, animal insulin can cause some undesirable side effect such as allergy, ये भी बिल्कुल सही है, थ्री तो बिल्कुल करेक्ट है, <clears throat> ठीक है। नेक्स्ट है bacteria can not be made to synthesize insulin from its gene because in the presence of interon, insulin में होता है, तो ये ऐसा कुछ नहीं है, बैक्टीरिया को यूज़ करके रिकॉम्बिनेंट इकोलाई के थ्रू हमने बनाया हुआ है इंसुलिन, तो ये भी सही है। तो आंसर क्या आना चाहिए, ये सारे ही सही है, आंसर आ जाएगा हमारा क्या, बी, कि none of these are false, ये हमसे फॉल्स पूछा गया था, बाकी सारे स्टेटमेंट सही है, है ना। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये कौन सा था, 51 क्वेश्चन था। 52 क्वेश्चन है हमारा, जीन थेरेपी क्या होती है। जीन थेरेपी में क्या होता है, method aim to cure a genetic disorder. हम कोई जेनेटिक डिफेक्ट को क्या कर पा रहे हैं, उसको करेक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या, ये तो बिल्कुल है पहला। तो नेक्स्ट है a method to provide correct version of the defective gene. हाँ, हम वहाँ पे उसके जो डिफेक्टेड जीन है उसको चेंज कर सकें या उसमें कुछ, अ, मॉडिफिकेशन कर सकें, तो वो हम करते हैं जीन थेरेपी में। और नेक्स्ट है method to replace defective gene with a healthy gene, ठीक है। ये कब कर सकते हैं, ये सारे स्टेप अगर हमने बहुत ही छोटा स्टेज है, एम्ब्रियो स्टेज पर अगर कर दिया, ठीक है, या फीटल स्टेज पे कर दिया, तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर ये जो इफेक्ट ऑफ जीन थेरेपी बहुत ज़्यादा होता है, बट जब मैच्योर होता है तो आपको वापस वापस रिप्लेनिश करना पड़ता है। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा डी। 52 का आंसर आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन 53, 53 है an example of gene therapy बताना है हमें, ठीक है। Production of injectable hepatitis A vaccine, introduction of gene of adenosine, ADA therapy in a person suffering from SCID, production of test tube babies by artificial insemination। ये जीन थेरेपी का नहीं है। आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा हमारा बी करेक्ट, ठीक है, आंसर आ जाएगा B correct. Next question 54, which one of the following gene is defective in patients, ठीक है, कहाँ डिफेक्टिव है, for the severe combined immunodeficiency. यहाँ पर जो एडीए एडीए जो होता है एंजाइम एडिनोसिन डाइएमिनेज, वो कहाँ ज़रूरी है, हमारे इम्यूनिटी के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर इसका डिफेक्ट होने से सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी डिसीज हो जाती है, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 55 क्वेश्चन। 55 क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि which of the following is used as a vector in gene therapy for SCID, ठीक है। तो यहाँ पर हम किसको यूज करते हैं, हमने पढ़ा है किसको, रेट्रोवायरस को डिसार्म करके यूज करते हैं एज वेक्टर, जो हमारा जीन लेकर जाएगा, करेक्ट जीन लेकर जाएगा, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स्थ क्वेश्चन। अब यहाँ हमसे पूछा है कि करेक्ट स्टेटमेंट बताना है हमें एडीए डेफिशिएंसी के बारे में, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया है option, in absence of ADA enzyme purine metabolism is disrupted and T lymphocyte fails to function, ठीक है। नेक्स्ट है ADA deficiency is caused by the deletion of gene related to ADA, ठीक है। नेक्स्ट है in some cases it can be cured by bone marrow transplantation and enzyme replacement therapy, but in both approaches the patient are not completely cured, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है for permanent cure, permanent cure के लिए gene isolated from the bone marrow cell producing ADA in early embryonic stage can be an possible cure, possible and permanent cure, ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है। जो सारे ही स्टेटमेंट जो दिए हुए हैं बेटा वो क्या है, सारे ही स्टेटमेंट जो दिए हैं वो करेक्ट है। तो आंसर क्या आएगा हमारा, आंसर आ जाएगा हमारा डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है fifty seventh question, adenosine deaminase deficiency can be cured by, किससे क्योर कर सकते हैं हम? जीन थेरेपी से कर सकते हैं, ठीक है, but fully not curative. Fully not curative किसकी वजह से? हम बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं हम, एक ये कर सकते हैं और एक और चीज़ कर सकते हैं जो कि है एंजाइम को हम रिप्लेस कर लें। हम अगर एंजाइम की रिप्लेसमेंट थेरेपी कर दें, हम बार बार टाइमली देते रहेंगे उसको, तो ये तो बिल्कुल, पर ये पूरी तरीके से क्योर हो जाएगा नहीं, पूरी तरीके से क्योर नहीं होगा। तो आंसर क्या आएगा? Bone marrow transplantation and enzyme replacement therapy, यही होगा क्या cure for ADA deficiency. Answer आ जाएगा B. Next question, fifty eighth question. Fifty eighth question में the S C I D patient has a defective gene for the enzyme adenosine deaminase. He and she lacks functional T lymphocyte, therefore they fail to fight the infective pathogen. Answer आएगा हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन 59th क्वेश्चन है बेटा। 59th क्वेश्चन में हमसे बोला है correct chronological order of the steps occurring during gene therapy are. Gene therapy में जो स्टेप्स हो रहे हैं उसमें से करेक्ट स्टेप बताना है हमको, ठीक है। तो यहाँ क्या दिया है, lymphocytes are obtained from the patient, ये फर्स्ट स्टेप होता है। Next lymphocyte are transfer to the culture plate, ये दूसरा हो जाएगा। Lymphocyte are transfected with normal ADA gene and transfected cells are retained to the patient, ठीक है। तो ये वन टू थ्री फोर, ये तो डायरेक्ट वैसे ही सेम ही ऑर्डर में आ जाएगा, तो आंसर आ जाएगा हमारा ए। पहले क्या करेंगे हम, लिम्फोसाइट जो हैं उन्हें ऑब्टेन करेंगे पेशेंट से, फिर उन्हें कल्चर प्लेट पे रखेंगे, फिर उसके बाद में हम जो लिम्फोसाइट है उनसे जिनके पास में नॉर्मल एडी है जीन है उससे ट्रांसफेक्ट करेंगे एनिमल कल्चर में, और फिर उसके बाद में क्या करेंगे, फिर उसके बाद ट्रांसफेक्ट होने के बाद में उसको वापस से ट्रांसफेक्टेड सेल जो है जिसके पास में करेक्टेड जीन जो है वो चला गया है, तो फिर उसके बाद में हम क्या कर सकते हैं, उसको ट्रांसफर कर सकते हैं पेशेंट में। तो आंसर आ जाएगा ए। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी क्वेश्चन। सिक्सटी क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है क्या, in which of the following method the probe is allowed to hybridize complementary DNA for the clone of cells, ठीक है। तो ये कहाँ यूज करते हैं हम, प्रोब जो होते हैं वो रेडियो एक्टिव यूज करते हैं, और वो कहाँ यूज करते हैं हम, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में, ठीक है। और यहाँ पर इसको हम कैसे डिटरमाइन करते हैं, ऑटो रेडियोग्राफी से देख सकते हैं, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा क्या हमारा, आंसर आ जाएगा हमारा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्सटी वन क्वेश्चन है हमारा क्या, सिक्सटी वन क्वेश्चन में हमसे पूछा है which one of the following molecular diagnostic technique is not used, not used in the press for the pathogen का अर्ली डिटेक्शन के लिए। अर्ली डिटेक्शन के लिए।
To detect the presence of the pathogen in early stages of infection. Early stages को डिटरमाइन करने के लिए वो हम यूरिन एनालिसिस जो प्राइमरी एनालिसिस होते हैं वो यूज़ नहीं कर सकते हैं फॉर द, uh, इनिशियल एनालिसिस, कि इनिशियली हम देख के बता सके। तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा हमारा डी। ठीक है, आंसर हो जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 62 क्वेश्चन। 62 क्वेश्चन में हमसे बोला गया है which one of the following technique serves the purpose of early diagnosis, early diagnosis कर सकता है। तो ये तीनों PCR, recombinant DNA technology and जो थर्ड है एलाइजा, एलाइजा जो है ये तीनों टेक्निक को यूज करके हम अर्ली डिटेक्ट कर सकते हैं डिसीजेस को, जैसे कि एड्स एंड कैंसर। आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन 63, क्वेश्चन 63 में हमसे पूछा है which one of the following molecular diagnostic technique used to detect the presence of a pathogen in its early stages of infection. हम किसको यूज करते हैं टेक्निक को फॉर अर्ली डिटेक्शन? ठीक है, तो एंजियोग्राफी तो हार्ट के लिए हो गई, रेडियोग्राफी नहीं यूज करते। एंजाइम रिप्लेसमेंट टेक्निक ये हमने कहाँ पढ़ी है? जब एडीए डेफिशिएंसी हो जाती है उसके ट्रीटमेंट में पढ़ी है। ठीक है, यहाँ आ जाएगा क्या पीसीआर जो टेक्निक है उससे हम क्या कर पाते हैं, अर्ली डायग्नोसिस कर सकते हैं, ELISA, PCR and the recombinant DNA technology. Answer आ जाएगा इसका क्या, डी। नेक्स्ट है sixty fourth question. Sixty fourth question है पीसीआर इज यूज्ड टू, हम पीसीआर को कब यूज कर रहे हैं? ठीक है, डिटेक्ट करने के लिए कि HIV is suspected in AIDS patient, बिल्कुल कर सकते हैं। डिटेक्ट करने के लिए कि mutation in the gene in a suspected cancer patient, क्या हम वहाँ पीसीआर यूज कर सकते हैं? कर सकते हैं। नेक्स्ट है डायग्नोज मैनी जेनेटिक डिसऑर्डर, ये भी हम कर सकते हैं। आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा क्या, a doctor while operating on HIV positive patient accidentally cut himself with a scalpel. He comes to you suspecting himself to be contacted with the virus. Which test will you advise him to rule out and confirm this, uh, confirm the suspicion? ठीक है, तो हम क्या यूज करेंगे? हम यूज करेंगे polymerase chain reaction test technique को यूज करेंगे टू आइडेंटिफाई कि एचआईवी का जो वायरस का जो, जो है वो प्रेजेंट है कि नहीं है, वो इन्फेक्ट हुआ है कि नहीं इन्फेक्ट हुआ है, ताकि एम्पलीफाई करके चेक कर पाएगा पीसीआर में। तो आंसर आ जाएगा हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty sixth question. Sixty sixth question में हमसे बोला identify the correct statement from the following given option. ठीक है, तो पहला दिया है presence of bacteria normally suspected only when the pathogen has produced a disease symptom. ठीक है, जो प्रेजेंस ऑफ बैक्टीरिया होता है वो नॉर्मली सस्पेक्टेड कब होता है? जब वो पैथोजन जो है वो डिसीज के सिम्टम कॉज कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है by the time the symptoms of a disease is produce the concentration of pathogen is already very high in the body. Next है very low concentration of bacteria और virus can be detected by amplifying their, their nucleic acid by PCR. ये बिल्कुल सही है। तो ये सारे ही स्टेटमेंट क्या हुए, करेक्ट हुए। आंसर आ जाएगा all of the above. Next question sixty seventh question, arrange the steps involved for the production of Humulin. Humulin क्या था?
इंसुलिन का फॉर्म था, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ पर हम क्या करें, करेक्ट सीक्वेंस बताना है हमें। तो पहला है synthesis of the DNA for human insulin artificially, ठीक है, यहाँ हो synthesis of DNA for human insulin artificially. Next है culturing the recombinant in the E coli bioreactor, ये बाद में होगा। प्योरिफिकेशन डाउनस्ट्रीमिंग प्रोसेस में आएगा। Insertion of human insulin gene in plasmid, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम प्लाज्मिड में ह्यूमन इंसुलिन का जीन डालेंगे, तो फर्स्ट आना चाहिए फोर्थ स्टेप। और क्या, extraction of recombinant gene, introduction of recombinant plasmid in E coli. एक सेकेंड वापस से हम देख लेते हैं सारे स्टेप्स, ठीक है। सिक्सटी सेवेंथ क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है हमें, पहले दिया extraction of recombinant gene product from E coli, ये बाद में होगा जब वो इकोलाई में चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर क्या दिया, नेक्स्ट हमें दिया हुआ है करेक्ट सीक्वेंस बताना है ना करेक्ट ऑप्शन का। तो यहाँ एक्सट्रैक्शन बाद में करेंगे, पहले हम क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड। तो सबसे पहले तो हम करेंगे insertion of human insulin gene into plasmid. ये प्लाज्मिड जो रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड बन गया है, फिर उसको इंट्रोड्यूस करेंगे हम कहाँ पर, इंट्रोड्यूस करेंगे हम इकोलाई में। फिर उसके बाद में इकोलाई में जब इंट्रोड्यूस कर देंगे तो उसका प्रोडक्ट को आइसोलेट करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। Extraction of recombinant gene product from E coli, ठीक है। अरे नहीं, यहाँ तो ये आएगा, यहाँ पहला फर्स्ट स्टेप ये आना चाहिए ना, synthesis of gene DNA for human insulin artificially. पहले हम ह्यूमन जीन को सिंथेसाइज तो करेंगे, फिर ही तो आगे का स्टेप होगा। तो पहले हम सिंथेसाइज करेंगे, फिर उसके बाद में क्या होगा, पहले हम इसे आर्टिफिशियली सिंथेसाइज करेंगे, फिर उसके बाद में हम उसको इंसर्ट करेंगे किसमें, जीन में, प्लाज्मिड में। फिर प्लाज्मिड को जो होगा ट्रांसफर ट्रांसफॉर्म करेंगे, किसमें डालेंगे हम, इकोलाई में डालेंगे। इकोलाई से फिर हम क्या करेंगे, इकोलाई में डालने के बाद में एक्सट्रैक्ट तो तब करेंगे जब बायोरिएक्टर में डालेंगे, तो यहाँ आएगा टू। फिर आ जाएगा कि हमने इसका बायोरिएक्टर में बहुत लार्ज स्केल पे रन करा, फिर उसके बाद में हमें प्रोडक्ट मिलेगा, है ना। फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग करेंगे, दैट इज प्योरिफिकेशन। तो आंसर आना चाहिए हमारा one, fourth, fifth, two, six and third, answer आ जाएगा हमारा सी, ठीक है, आंसर हो जाएगा हमारा C. Next question, sixty eighth question, sixty eighth question है read the given statement and correct options, ठीक है। स्टेटमेंट वन क्या है, PCR technique is helpful in detecting bacterial viral diseases even when the symptoms of the disease are not yet visible. बिल्कुल वहां उसकी जो जीन है उसको एम्पलीफाई करके हम चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, very low concentration of bacteria और viruses in human body can be detected by amplification of the nucleic acid using this technique. ये बिल्कुल सही है। फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट दोनों जो हैं वो बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट है।
ठीक है, आंसर आ जाएगा हमारा A. Next question, sixty ninth question, ठीक है, सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया है, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट। हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है बेटा। पहला स्टेटमेंट क्या है, probe located specific sequence in a mixture of DNA molecule only, probe locates specific sequence in a mixture of RNA molecule only. Probe जो है वो डीएनए आरएनए दोनों हो सकता है, तो यहाँ पर वो लोकेट कर सकता है on the mixture of RNA DNA molecule, तो आंसर आ जाएगा हमारा सी। ठीक है, 69 का आंसर हो जाएगा सी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है seventieth question, the characteristic of molecular probes are. Molecular probe कैसे होते हैं? पहला तो वो कॉम्प्लीमेंट्री होंगे टू द डिजायर्ड जीन, ठीक है, पहली चीज। सिंगल स्टैंडर्ड होंगे आरएनए या डीएनए, ठीक है, डबल स्टैंडर्ड तो बिल्कुल नहीं होंगे, तो टू तो एकदम गलत है। तो यहाँ पे टू ऑप्शन ये भी गलत हो गया, ये भी ऑप्शन गलत हो गया, बचता है हमारे पास सी एंड डी। ठीक है, वेरी लॉन्ग मॉलिक्यूल, बहुत ज़्यादा लंबा भी नहीं होना चाहिए हमारे प्रोब को, ठीक है, बहुत ज़्यादा लंबा भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो आंसर जो मोस्ट अप्रोप्रिएट रहेगा वो होगा सी। यहाँ स्पेसिफाई नहीं करा है डीएनए और आरएनए, बट ये सिंगल स्टैंडर्ड होना चाहिए, ठीक है, ताकि वो कॉम्प्लीमेंट्री कर सके। तो आंसर आएगा हमारा C. Next question 71 question, infection by pathogen can be detected by the presence of, किसके प्रेजेंस से हम बता सकते हैं? एंटीजेंस के प्रेजेंस से तो बिल्कुल बता सकते हैं। इम्यून रिस्पॉन्स होगा, antibody synthesised against the pathogen, ठीक है, तो यहाँ पर एलाइजा की बात हो रही है, ग्लाइकोप्रोटीन ऑफ पैथोजन, तो यही सबसे हम डिटरमाइन कर सकते हैं क्या कि डिटेक्ट कर सकते हैं using which technique, using the enzyme link immunosorbent assay, उसको यूज कर कर हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Next question 72 question, ELISA is based on, ELISA किस पे बेस्ड है? Antigen antibody interaction method technique पे बेस्ड है, जहां पर क्या होता है, कलर आता है जब इंटरेक्शन होता है, तो आंसर आएगा हमारा क्या, आंसर आएगा हमारा ए। 72 का आंसर होगा ए। ठीक है, तो अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ट्रांसजेनिक एनिमल, क्वेश्चन है 73, ठीक है, 73। Next, application like bioremediation, processed food, therapeutics and diagnostic are related with, किससे रिलेटेड है वो? ये सारे रिलेटेड है Biotechnology से। ठीक है, किससे रिलेटेड है? Biotechnology से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा seventy fourth question, the product of biotechnology is, हमें Biotechnology से क्या क्या प्रोडक्ट मिल रहा है, ठीक है, ट्रांसजेनिक क्रॉप मिल रहा है, high yielding gene genetically modified crop बन जा रहा है, बिल्कुल सही है, ह्यूमुलिन भी बन रहा था, इंसुलिन बन रहा है, ठीक है, बायो फर्टिलाइजर भी आ जाएगा इसमें, तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा D. Next question seventy fifth question, transgenic animals are produced for for which of the following purpose, किसके लिए हम यूज करते हैं उसको? नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट को स्टडी करने के लिए यूज करते हैं ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज एनिमल्स को, बिल्कुल स्टडी मॉडल की तरह यूज करते हैं डिसीज की कोई स्टडी के लिए, ठीक है, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के लिए, टेस्टिंग वैक्सीन सेफ्टी के लिए और हम केमिकल सेफ्टी के लिए, ठीक है। तो ये सारे ही मेथड होते हैं जिसमें हम यूज़ करते हैं किसको, एनिमल को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा हमारा all of the above. Answer क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव। हम सारे ट्रांसजेनिक एनिमल को यूज़ करते हैं वैक्सीन सेफ्टी के लिए, केमिकल सेफ्टी के लिए, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के लिए। तो पता नहीं, मुझे लगता है कि बायोलॉजिकल प्रोडक्ट की सेफ्टी के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। बायोलॉजिकल प्रोडक्ट ट्रांसजेनिक एनिमल्स के बारे में पूछा है। बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के लिए भी हम उसको यूज़ करेंगे, जैसे हम ट्रांसजेनिक एनिमल रोजी का एग्जाम्पल दिया हुआ है जहाँ हाई यील्डिंग प्रोटीन का मिल्क होता है, तो आंसर हमारा आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy six, animals that have had their DNA manipulated to possess and express a dash are transgenic animals. Animal that had their gene manipulated to process and express a what foreign gene are called as transgenic animals. Answer आ जाएगा हमारा बी। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा seventy seventh question. Seventy seventh question में the transgenic animals are those which have, जो ट्रांसजेनिक एनिमल है उनके पास में क्या प्रेजेंट होता है, उनके पास में फॉरेन डीएनए प्रेजेंट होता है in all of their cell, उसी को हम ट्रांसजेनिक एनिमल बोलते हैं। तो आंसर आ जाएगा हमारा बी। नेक्स्ट है seventy eighth question, plants, bacteria, fungi, animal whose gene have been altered, manipulated are called as genetically modified organism कहते हैं उन्हें। क्या कहते हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड, क्योंकि उनका जीन को मॉडिफाई करा है हमने अपने स्पेसिफिक नीड के लिए। तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं seventy ninth question, transgenic animals can be specifically designed to allow the study of how genes are regulated. बिल्कुल नॉर्मल उनकी फिजियोलॉजी कैसे होती है वैसे बता सकते हैं, नॉर्मल फंक्शन के जीन कैसे इफेक्ट करते हैं ये भी बता सकते हैं, complex factor involve in growth, ये सारी ही चीज़ें को हम स्टडी कर सकते हैं किससे, ट्रांसजेनिक एनिमल से। आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है eightieth question, transgenic models exist for human diseases like cystic fibrosis, muscular dystrophy. ठीक है, सिस्टिक फाइब्रोसिस के लिए तो है हम यूज़ करते हैं, ठीक है, एम्फाइसीमा वगैरह के लिए भी हमने यहाँ पे यूज़ करा है ट्रांसजेनिक एनिमल को बायोलॉजिकल बेनिफिट के लिए। तो यहाँ एनसीईआरटी में दिया है कि ट्रांसजेनिक मॉडल जो होते हैं वो हम यूज़ करते हैं किसकी स्टडीज़ के लिए, कैंसर की स्टडी के लिए, सिस्टिक फाइब्रोसिस ऐसे डिसीजेस के लिए करते हैं। तो आंसर क्या आएगा हमारा, आंसर आ जाएगा हमारा क्या, ए, सिस्टिक फाइब्रोसिस। आंसर होगा A, cystic fibrosis. Next question है हमारा eighty first question, choose the correct with the respect of transgenic animal use के बारे में बताना है, ठीक है। Biological product, medicine need to treat certain human diseases can not contain biological product. Next है medicine containing biological products are often cheaper to make. Next है transgenic animal that produces useful biological product can be created by introduction of the portion of desired DNA, ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट है medicine need to treat certain human diseases can not contain biological products. Biological products जो है मेडिसिन की नीड को ओवरटेक नहीं कर सकते, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कैन नॉट कंटेन, पर ऐसा कुछ नहीं होता है, can contain, it can contain the biological product. तो फर्स्ट तो स्टेटमेंट गलत हो गया। नेक्स्ट है क्या, medicine containing biological product are often cheaper to make. वो चीपर नहीं होती हैं, वो कैसी होती हैं, एक्सपेंसिव होती हैं। नेक्स्ट है transgenic animals that produces useful biological product can be created by introducing the portion of desired DNA, हम वहां डाल के यूज कर सकते हैं। तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या हुआ, करेक्ट स्टेटमेंट हुआ हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन 82, 82 में हमसे पूछा गया है which of the following transgenic human protein product has been used to treat emphysema. Emphysema को किससे ट्रीट करा हमने, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, किससे, इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन 83 क्वेश्चन, 83 क्वेश्चन में बोला गया है the first transgenic cow Rosie produce. Rosie ने क्या प्रोड्यूस करा था, human protein rich milk produce करा था, ठीक है। तो यहाँ पे या तो आंसर ए होगा या बी होगा, ठीक है। तो कितना उसमें प्रोटीन प्रेजेंट था, वो था 2.4 ग्राम पर लीटर, और कौन सा था, अल्फा लैक्टल्ब्यूमिन, ठीक है। It was rich in this human protein. तो आंसर आ जाएगा क्या हमारा, A. Next question 84th question, which gene was introduced in developing transgenic cow? Transgenic cow बनानी थी, ट्रांसजेनिक काउ हमें क्यों बनानी थी, ताकि वो क्या बना सके, हम प्रोटीन रिच मिल्क प्रोड्यूस करवा पाए, ठीक है। तो एंटीट्रिप्सिन को तो हम एम्फाइसीमा में यूज कर रहे हैं, ठीक है, दोनों ही ऑप्शन नहीं होगा। क्राई वन जीन को हम कहाँ यूज कर रहे थे, जब हमें क्या बनाना था, कॉट-, कॉटन जो था उसको बीटी टॉक्सिन एक्सप्रेस कराना था, तो ये भी नहीं होगा। आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन 85th क्वेश्चन है, आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। It was produced transgenic cow के बारे में, रोजी की बात हो रही है यहाँ पर। तो ये काउ जो थी ये प्रोड्यूस हुई थी इन द ईयर 1998, ठीक है। नेक्स्ट है it produce human protein enriched milk that was 2.8 तो नहीं था, 2.4 ग्राम पर लीटर था। नेक्स्ट है it produced milk which was more nutritionally balanced for human body than natural cow milk, क्योंकि वहां प्रोटीन उसमें ज्यादा था, ठीक है। नेक्स्ट है it produce the milk containing human beta lactalbumin, ठीक है, तो यहाँ अल्फा था, बीटा नहीं था, ब्यू, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो जो आंसर होगा करेक्ट, फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही नहीं होगा क्योंकि वो 1997 में बनाई गई थी, तो आंसर जो होगा करेक्ट वो होगा हमारा सी।
Even more nutritionally balanced है क्योंकि उसके पास में ज़्यादा प्रोटीन प्रेजेंट है। तो आंसर हो जाएगा हमारा सी। नेक्स्ट दिया हुआ 86th question, identify the correct statement with respect to transgenic animals used in testing vaccine safety. ठीक है, transgenic mice are being widely used used for the test of vaccine safety, बिल्कुल। Transgenic frogs has been used for testing the safety of polio vaccine, नहीं। Transgenic cow could replace monkeys to test vaccine safety, नहीं। आंसर आ जाएगा हमारा क्या, आंसर आ जाएगा हमारा ए। ठीक है, ये जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वही करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87th question, choose the correct options with respect to chemical testing. Chemical testing के बारे में पूछ रहा है। It is use for toxicity testing, बिल्कुल। सेफ्टी टेस्टिंग, बिल्कुल। The procedure of chemical testing is similar as that of testing the toxicity of drug, बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी, 88, हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पहला स्टेटमेंट है transgenic animals are made that carries gene which make them more sensitive to toxic substances than non transgenic animal, ये तो बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट है transgenic animals are then expose to toxic substances and the effect are studied. तो यहाँ लेस टाइम में हम जो है वो ऑब्टेन कर पा रहे हैं रिजल्ट को, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा ये सारे ही जो स्टेटमेंट है वो सारे करेक्ट है, ऑप्शन हो जाएगा हमारा डी करेक्ट। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एथिकल इश्यूज। पहला क्वेश्चन है eighty ninth question, correct the correct option बताना है हमको, ठीक है। नेक्स्ट पहला चीज क्या दिया है, manipulation of living organism by human race can go on further without regulation, ऐसा नहीं है, वहाँ रेगुलेट करना जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट है some ethical standards are required to evaluate the morality of human activities that might help और हार्म लिविंग ऑर्गेनिज्म, बिल्कुल। Gene modification of organism can not have unpredictable result, ऐसा नहीं है, वहाँ अनप्रिडिक्टेबल रिजल्ट हो सकता है, इसलिए उसे रेगुलेट करना जरूरी होता है। तो आंसर क्या करेक्ट आएगा, आंसर आएगा हमारा B correct. Next question, ninetieth question, An organization aiming to regulate the biotechnological activities was established by Indian government named as J G E A C, वो है genetic engineer genetic engineer approval committee. Answer आ जाएगा हमारा क्या, ए, आंसर आएगा A. Next question 91, consider the following statement about the responsibility of this government setup GEAC, ठीक है। Make decision regarding the validity of the genetically modified research, बिल्कुल सही है। It checks the safety of introduction of the GM organism for the public service और for and for their large scale use, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। आंसर आ जाएगा हमारा क्या, सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, The aim and the objective of genetic engineering com-, uh, approval committee are to permit the use of genetically modified organism and the product for commercial use. Yes, बिल्कुल उनको टेस्ट करके फिर वो कमर्शियल यूज के लिए ला सकते हैं। To ado-, adopt the procedure for restriction, production and application of the genetically modified organism. ये भी सही है। Approval to conduct large scale field trials and release the transgenic crop in the environment. ठीक है, यहाँ पे large scale field trial and release, फिर रिलीज होता है ट्रांसजेनिक क्रॉप का इन द एनवायरनमेंट। आंसर क्या आएगा? ये जो सारे स्टेटमेंट सही है हमारे, आंसर आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन 93, 93 में हमें दिया हुआ है कंसिडर द गिवन स्टेटमेंट, हमें गिवन स्टेटमेंट है, ठीक है। The modification और the usage of living organism for public service, food, medicine source for example have been created, have also created problem with patent granted for the same. ठीक है, नेक्स्ट है there is grown public anger to certain company that had granted the patent for product and the other biological resources of a specific country. Next है certain companies make use of genetic material, plant and other bio, biological resources that have long have been identified, developed and used by the farmer and the indigenous people. तो यहाँ पे क्या हो रही है? यहाँ हो रही है बायोपायरेसी। क्या हो रही है? बायो, बायोपायरेसी हो रही है। ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है, जो इंडिजिनस जो इन्फॉर्मेशन थी उसको कैसे यूज़ करा जा रहा है, कमर्शियलाइज करा बिना appropriate partitioning of the resources. ठीक है, तो यहाँ पर ये तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, ये भी बिल्कुल सही है कि बीइंग कैंट, अ, जो है वो एंगर है लोगों में, ताकि क्योंकि जो इनकी इंडिजिनस नॉलेज थी, ठीक है, ऑफ स्पेसिफिक रिसोर्सेज की, वो क्या हो रही है, वो उसको पेटेंट के नाम पे, like the basmati rice example given in NCERT. ठीक है, नेक्स्ट है the modification uses of living organism for public service has also created some problem and patent granted for the same. ये भी सारा सही स्टेटमेंट है। आंसर क्या आएगा? तीनों स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, आंसर आ जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, a monopoly granted to a person who can either invent a new और a useful article, made improvement in an existing article, invented a new process of making an article is called as, उसको क्या कहते हैं हम? उसे कहते हैं हम पेटेंट। कि भाई वो, वो अथॉरिटी जो है वो उसी की है, उसको यूज करने की, उसे मॉडिफाई करने की, वो चाहे तो किसी को दे सकता है, किसी को नहीं दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है क्या, हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पहला statement, there is estimated 2000 variety of rice in India alone. Next है the diversity of rice in India is one of the richest in the world. Next है basmati rice has 29 documented varieties, नहीं यहाँ 27 डॉक्यूमेंटेड वेराइटीज है, तो सी तो हमारा गलत हो गया, तो ऑल ऑफ द अबव तो होगा नहीं। नेक्स्ट हमें क्या दिया हुआ है, there is an estimated 2000 variety of rice in India alone. India में है प्रेजेंट हमारे पास 2 लाख वेराइटी ऑफ राइस।
not just 2000, ठीक है, 2 लाख वैरायटी ऑफ राइस है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। आंसर क्या आएगा सही? आंसर आ जाएगा डी करेक्ट, कि सबसे डाइवर्स जो वैरायटी है राइस की वो इंडिया में प्रेजेंट है। Next question 96th, Which of the following rice was patented by a US company even though highest number of variety of this rice is found in India, that is basmati. Next question, 97th question, which of the following question, which of the following is correct with respect to the basmati rice patented by the American company? The company sold the new variety of basmati in the US. बिल्कुल, the new variant of basmati has actually been derived from the Indian farmer variety. बिल्कुल, Basmati was crossed with a semi-dwarf variety claimed as an invention by the American company. तो ये क्या है, सारे ही स्टेटमेंट कैसे हुए, करेक्ट हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98th क्वेश्चन है हमारा, which Indian plant has been patented or attempted has, has made to patent by the Western nation for their commercial use. Commercial use के लिए यूज किया गया है। जो हमारे हर्बल प्लांट है उनको भी पेटेंट करने की कोशिश करी गई, बासमती को तो करा है, ठीक है। उसके बाद में and several attempts have been made to turmeric and the neem. तो आंसर आ जाएगा हमारा क्या, 1 2 एंड 3, ऑप्शन मार्क करेंगे हम सी। 99 असर्शन दिया हुआ है US's patent of basmati is an example of biopiracy. बिल्कुल, A new variety of basmati has been made derived from the Indian farmers variety but it has been patented by the USA. ये बिल्कुल सही है, असर्शन का जो रीजन है वो बिल्कुल करेक्ट है, आंसर आ जाएगा हमारा ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हंड्रेड क्वेश्चन है हमारा क्या, हंड्रेड क्वेश्चन में हमसे पूछा गया which of the following is correct with respect to biopiracy. Most of the industrialised nation are rich financially but poor in biodiversity, सही है। Next, some nation are developing laws to prevent such unauthorised exploitation of the bio resources and the traditional knowledge. बिल्कुल, traditional knowledge is related to the bio resources can be exploited to develop modern application, ये बिल्कुल सही है, सारे स्टेटमेंट करेक्ट है, आंसर आ जाएगा डी। नेक्स्ट है 101, ठीक है, which state step of government of India has taken to cater requirement of patent terms and other emergency provision in this regard. ठीक है, तो क्या यूज किया गया है, इंडियन पेटेंट बिल लाया गया है, ठीक है, इंडियन पेटेंट बिल लाया गया है, ठीक है, to requirement of the patent terms and other emergency provision in this regard. तो आंसर आ जाएगा हमारा बी।